Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class five Hindi Arihant workbook, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं खंड ख में worksheet वन। ठीक है, खंड ख का worksheet वन जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और आपके एग्ज़ाम में आने वाला है। तो आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो देखिए, इस तरह का ही गद्यांश रहेगा, आपके एग्ज़ाम में भी आएगा और आपको उसे वहाँ पर भी अच्छे से पढ़ना है, समझना है और क्वेश्चन का आंसर देना है। ठीक है, एक बार बोधिसत्व पहाड़ी रास्ते से होकर उस पार बस्ती की ओर जा रहे थे। अचानक उनकी दृष्टि नीचे घाटी में बैठी शेरनी पर पड़ी। उसके पास ही दो नवजात शावक उछल कूद कर रहे थे। शेरनी ने दो दिन पहले ही उन बच्चों को जन्म दिया था। इस कारण वह इतनी दुर्बल हो चुकी थी कि उसमें शिकार करने तक की शक्ति ना थी। वह शेरनी तीन चार दिनों से बिल्कुल भूखी थी। उसकी दशा देखकर बोधिसत्व का हृदय करुणा से भर गया। उन्होंने सोचा, इसी प्रकार एक दो दिन और भूखी रहने पर तो इस शेरनी के साथ साथ इन शावकों के प्राण भी संकट में पड़ जाएंगे। यही सोच उन्होंने अपने शरीर को एक चट्टान से टकरा दिया और कुछ ही समय में चट्टानों पर लुढ़कता हुआ उनका शरीर शेरनी के पास जा पहुंचा। उनके मृत शरीर को खाकर शेरनी ने अपनी क्षुधा शांत की। तो इसी तरह से आप पढ़ेंगे और यहाँ पे सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। आपको आपको जो है ना सही विकल्प पर सही का निशान लगाना है। जैसे दिया हुआ है कि शेरनी ने कितने बच्चों को जन्म दिया था, कितने बच्चों को, तो दो बच्चों को टिक लगाएंगे। वह कितने दिनों से भूखी थी, तो तीन चार दिनों से टिक लगाएंगे। रिक्त स्थान भरिए। शेरनी की दशा देखकर बोधिसत्व का हृदय करुणा से भर गया। यहाँ पे लिखेंगे हम करुणा। ठीक है, बोधिसत्व ने अपना शरीर एक चट्टान से टकरा दिया। एक वाक्य में उत्तर लिखिए। बोधिसत्व को कहाँ जाना था? कहाँ जाना था? तो बस्ती में जाना था। ठीक है, शेरनी ने अपनी भूख कैसे मिटाई? बोधिसत्व को खाकर। अर्थ लिखिए। नवजात, नवजात का क्या अर्थ होगा? नया जन्म हुआ। ठीक है, जिसका नया जन्म होता है उसे नवजात बोलते हैं। क्षुधा मीन्स भूख। निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। अब इसे आपको ध्यान से पढ़ना है और प्रश्न का उत्तर देना है।
ए वृक्षराज होते ही सुबह, ए वृक्षराज होते ही सुबह, चिड़ियों किरणों ने क्या पूछे, यह पूछे कोई और नहीं, नदियाँ कलकल पर्वत ऊंचे। तुझ पर बैठा कोई सोच रहा, नभ है ऊपर नीचे है धरा, डालियाँ हरी पत्ते हैं हरे, दिन बीच पथिक की धूप हरे, कभी न यह आराम करे, हर सुबह जगे हर शाम जगे, रातों प्रहरी का काम करे। सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। नदियाँ कैसे बह रही है तो कल कल करके टिक लगाएंगे। वृक्षराज के कौन कौन से भाग हरे रंग के हैं तो डाल और पत्ते टिक लगाएंगे। रिक्त स्थान भरिए। रातों को वृक्षराज पहरा देने का काम करता है, इसमें लिखेंगे पहरा। सुबह होते ही चिड़ियों और किरणों ने वृक्षराज से बातें की थी। कौन कौन किया था? चिड़ियों और सुबह होते ही चिड़ियों और किरणों ने। एक वाक्य में उत्तर लिखिए। वृक्षराज से हुई चिड़ियों एवं किरणों की बातें जानने की इच्छा किस किस की है? तो नदियां और पर्वत। वृक्षराज किसे छाँव पहुंचाता है और किस समय? किस समय? तो दिन के समय पथिक को छाँव पहुंचाता है। ठीक है, वचन बदलकर लिखिए। अब नदियां हैं, नदियां का अगर हम वचन बदलेंगे तो क्या होगा? नदी। डालियां का डाल। ठीक है, तो इस तरह से आपको बना लेना है अच्छे से। आपका worksheet कंप्लीट हो चुका है। ये फर्स्ट worksheet है और भी worksheet है तो मैं आपको सारे worksheet बतवाऊँ बताऊंगी और आप अच्छे से तैयारी कीजिए क्योंकि ये एग्ज़ाम में आएगा, बिल्कुल ही आएगा। और आपको जो भी परेशानी हो रही हो, कुछ समझ में नहीं आ पा रहा हो तो आप मुझसे कमेंट के द्वारा भी पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोस आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.